Hello friends, daily current affair programme में आप सभी का स्वागत है। आप लोग अच्छे से जुड़ रहे हैं, अच्छे से पढ़ रहे हैं, ये सब चीज़ देख के बड़ा हौसला भी बढ़ रहा है। तो इन्हीं सब चीज़ों के साथ क्वेश्चन शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है आपके सामने कि हाल ही में भारत का पहला सोशल मीडिया ऐप लॉन्च हुआ है जिसका नाम है कौन सा? भारत ने सोशल मीडिया ऐप लॉन्च किया, जैसे व्हाट्सएप है, फेसबुक है, उसी तर्ज पर भारत भारत ने खुद का ऐप लॉन्च किया है, सोशल मीडिया ऐप, उसका क्या नाम है ये पूछना चाहता है, जो कि व्हाट्सएप और फेसबुक को टक्कर देगा। तो ये है एलिमेंट्स नाम से जो है भारत ने खुद का तैयार किया है ये वाला, ठीक है। इस ये जो है आपका फेसबुक और व्हाट्सएप की तर्ज पे इस पर आप चैट कर सकते हो, प्राइवेट चैट, कॉलिंग वगैरह सारी सुविधाएं देगा, कॉन्फ्रेंस वगैरह भी, वीडियो कॉन्फ्रेंस भी कर सकते हो, ऑडियो वीडियो कॉन्फ्रेंस कॉल जो है वो भी कर सकते हो आप। ये तमाम चीज़ें जो है इसके अंदर फीचर्स रहेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। अभी हाल ही में भारत के उपराष्ट्रपति द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। भारत के वर्तमान में उपराष्ट्रपति कौन है? एम वेंकैया नायडू। एम वेंकैया नायडू जी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था, ये बात ध्यान रखना है। ये एक तरह से आप ये कह सकते हो कि भारत का local India to global India का, local India to global India की तरफ इनिशिएटिव है। इस चीज को हम लोग इससे समझ सकते हैं, समझ रहे हैं इस चीज को, local India to global India मतलब एलिमेंट्स नाम से हम लोगों ने खुद का ऐप लॉन्च किया जो कि ग्लोबली भी यूज हो सकता है। तो ये एक अपने आप में बहुत अच्छी बात है और टू लाख प्लस इसके डाउनलोड्स भी हो चुके हैं अभी तक। तो अच्छा ऐप है एलिमेंट्स नाम से, खुद का पर्सनल ऐप हो गया इंडिया का, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? एलिमेंट्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, सीबीएसई ने हाल ही में शिक्षकों और छात्रों के लिए मुफ्त प्रशिक्षण हेतु किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में साझेदारी की है? तो सीबीएसई ने की है अभी हाल ही में, जो central board of secondary education है, headquartered in New Delhi, New Delhi में इसका हेडक्वार्टर है, इसने फेसबुक के साथ मिलकर, फेसबुक के साथ मिलकर मुफ्त प्रशिक्षण देने के लिए, ठीक है ना, मुफ्त प्रशिक्षण हेतु सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का पूछा है किसके साथ, तो फेसबुक के साथ साझेदारी की है। और फेसबुक की स्थापना कब हुई है? 2004। और इसके ऑनर कौन है, संस्थापक कौन है? मार्क जुकरबर्ग जो है इसके संस्थापक, ये ध्यान रखना है। इसके अलावा अगर बात करें सीबीएसई की, तो सीबीएसई जो है हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली के अंदर। और इसकी स्थापना कब होगी थी? 1962 के अंदर इसकी स्थापना हो गई थी सीबीएसई की। क्लियर है? तो ये ध्यान में रखना है। इन दोनों ने मिलकर जो है एक डिजिटली एक एक तरह से प्रशिक्षण देने के लिए, जिसमें 10,000 स्टूडेंट्स को प्रशिक्षण दिया जाएगा, जिसमें क्या है कि 10,000 स्टूडेंट्स को डिजिटलीकरण से एक तरह से तैयार किया जाएगा, जिनमें उनको कि कैसे आप लोग डिजिटल सेफ्टी और वेलबींग दोनों का प्रशिक्षण इसमें शामिल होगा, यानी सुरक्षा और कल्याण दोनों का डिजिटली जो है उनको प्रशिक्षण दिया जाएगा, ये चीज़ है इसके अंदर शामिल, ठीक है। तो ध्यान रखना है, फेसबुक के द्वारा ये, फेसबुक और सीबीएसई के द्वारा ये शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में भूमिहीन किसानों को कृषि लोन देने हेतु बलराम योजना शुरू की है? देखिए, कृषि लोन देना है और भूमिहीन किसानों को, जिसके पास भूमि है वो तो ले सकता है, उसके लिए केसीसी वगैरह बहुत सारी सुविधाएं भी है। भूमिहीन किसानों को, जो लैंडलेस फार्मर्स हैं, उनके लिए बात कर रहा है कि किस राज्य ने इस बात की शुरुआत की है। तो बलराम योजना है, ये बलराम नाम से योजना है और उड़ीसा राज्य ने इसमें पहल की है। उड़ीसा राज्य ने इस चीज़ की पहल की है भूमिहीन किसानों को लोन देने के लिए, कृषि लोन देने के लिए। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसमें उड़ीसा की बात आई है तो उड़ीसा के अंदर आपको पता है अभी वर्तमान में उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल, गणेशी लाल जी। और सीएम कौन है अभी? तो उड़ीसा के सीएम है नवीन पटनायक, नवीन पटनायक जी, ठीक है। और उड़ीसा के अंदर भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील चिल्का लेक जो है वो भी उड़ीसा के अंदर है, ये भी ध्यान रखना है। अब इसमें जो है इस ऋण के लिए जो है हेल्प कहाँ से आ रहा है? नाबार्ड से हेल्प आ रहा है, नाबार्ड से, ठीक है। National Bank for Agriculture and Rural Development जो है उसकी तरफ से हेल्प आ रहा है इसमें, वो साथ में शामिल है। तो इसलिए नाबार्ड जो है, नाबार्ड क्या है? नाबार्ड एक अपेक्स बॉडी है। नाबार्ड डायरेक्ट लोन नहीं देता है। नाबार्ड जो आरआरबी जो होते हैं, जो रूरल लेवल पे बैंक्स है, उनको जो है बैंक लोन देता है। जैसे आरबीआई की तरह नाबार्ड है एग्रीकल्चर डेवलपमेंट के लिए बैंक है जो, ठीक है, एग्रीकल्चर रूरल डेवलपमेंट के लिए नाबार्ड है। जैसे आरबीआई बाकी बैंक्स को, जैसे एसबीआई हो गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जैसे पीएनबी हो गया, पंजाब नेशनल बैंक, इनको देखता है। उसी प्रकार से नाबार्ड जो है, जो आरआरबी जो होते हैं उनको देखता है और अदर कोऑपरेटिव बैंक्स को देखता है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखनी है। नाबार्ड की अगर बात करें तो नाबार्ड की स्थापना जो है वो कब हुई है? 1982 के अंदर, 1982 में स्थापना हुई है नाबार्ड की। और हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो हेडक्वार्टर के लिए मैंने बताया आपको मोस्टली मुंबई, तो हेडक्वार्टर इसका कहाँ पर है? मुंबई के अंदर है, ये ध्यान रखना है। और शिवरामन कमेटी कमेटी जो है उसकी सिफारिश पर नाबार्ड की स्थापना हुई थी। शिवरामन कमेटी जो है इसकी सिफारिश पर नाबार्ड की स्थापना की गई थी, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना है, क्लियर। तो 1982 में स्थापना है। इसके अलावा हेडक्वार्टर इन मुंबई महाराष्ट्र के अंदर इसका मुख्यालय है। और अभी जो वर्तमान में अध्यक्ष की बात करें तो हर्ष कुमार बनवाला जो है, हर्ष कुमार बनवाला इसके अध्यक्ष है, हर्ष कुमार बनवाला ये इसके अध्यक्ष है अभी, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको नाबार्ड के बारे में थोड़ा सा ध्यान में रखनी है, ठीक है, क्लियर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपका क्या था? उड़ीसा, बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बलराम योजना फॉर भूमिहीन किसानों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हाल ही में कौन कॉमन सर्विस सेंटर में भारत की पहली ट्रांसजेंडर ऑपरेटर बनी है? यानी कौन ऐसी महिला है या कौन कौन ऐसा ऐसा व्यक्ति है जो भारत की पहली ट्रांसजेंडर ऑपरेटर बनी है कॉमन सर्विस सेंटर के अंदर। तो देखिएगा कॉमन सर्विस सेंटर में सबसे पहली जो जोया खान है वो बनी है। सीएससी जो है कॉमन सर्विस सेंटर, जिस जो कि गवर्नमेंट की योजनाएं हैं उनको आ, सभी को, जैसे कि आयुष्मान भारत है और है बाकी और भी सभी चीज़ों के लिए जो है आप सीएससी सेंटर हर गांव के अंदर खोले गए हैं जिनके थ्रू आप अपना काम करवा सकते हो। तो उसी के अंदर जो पहली ट्रांसजेंडर ऑपरेटर जो है वो बनी है जोया खान बनी है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। आपको पता होगा एलजीबीटी के बारे में, एलजीबीटी धारा तीन सौ सत्तर, सतहत्तर, थ्री सेवेंटी सेवन, ये जो है अभी पीछे इस पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था जिसमें धारा 377 को जो है एक तरह से रिमूव, उसमें कुछ एक ऐसी चीज़ें उनको रिमूव कर दिया गया था, जिसमें क्या था कि कंसेंशुअल जो सेक्स है एलजीबीटी का, जिसमें लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल और ट्रांसजेंडर आते हैं, तो कंसेंशुअल सेक्स जो है उनका अलाउ कर दिया गया था 377 के तहत। बाकी माइनर है कोई या फिर फोर्सफुली जो है सेक्स, उसके लिए भी वो उसमें भी बैन है। तो आई इसके लिए ध्यान रखना है एलजीबीटी के लिए कौन सी धारा से संबंध है ये 377 जो है, ये मामला काफ़ी न्यूज़ में रहा था पिछले वर्ष के अंदर, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो कॉमन सर्विस सेंटर में पहली ऑपरेटर कौन बनी है, जोया खान। क्लियर है ये चीज़? तो इसका ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा, राइट। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन पाकिस्तानी सेना की पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल बनी है? तो ये सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन है, कोई फैक्ट बात नहीं है इसमें। तो निगार जौहर जो है पहली लेफ्टिनेंट जनरल बनी है। वैसे पाकिस्तान से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे नहीं जाते हैं इंडिया के एग्जाम्स के अंदर, बट स्टिल आपको थोड़ा सा ध्यान होना चाहिए। ये पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल बनी है जो आपकी निगार जौहर, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी पड़ोसी देश है, आपको पता ही है उसके बारे में ज़्यादा चीज़ें, तो इसलिए ज़्यादा क्वेश्चन इसके नहीं आते हैं, बट स्टिल आपको ये ध्यान रखना है, पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल है ये निगार जौहर, राइट। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किस बैंक ने हाल ही में किसानों के लिए ई किसान धन नामक ऐप लॉन्च की है? ई किसान धन जो है नामक एक ऐप लॉन्च की है, कौन से बैंक ने की है? देखिएगा ई किसान धन जो ऐप है इसमें दोनों सॉल्यूशन दिए गए हैं। एक तो आपका कृषि भी, एग्रीकल्चर से संबंधित जानकारियां प्लस बैंकिंग, कृषि और बैंकिंग जो है दोनों सुविधाएं एक साथ दी जा रही है ई किसान धन के साथ। इसमें किसानों को इस चीज़ के बारे में बताया जाएगा कि क्या किस प्रकार से जो है अभी कौन सी फसल आप बो सकते हो, किस प्रकार से जो है उन्नत बीज कौन से अच्छे रहेंगे किस फसल के लिए, वो तमाम जानकारियां जो है अच्छे किस्म के बीजों के बारे में जानकारियां मिलेगी, मौसम की भविष्यवाणी भी इनकी इस पर बताई जाएगी। तो ये तमाम चीज़ें जो इसके अंदर कृषि से संबंधित बताई जाएगी। इसके साथ साथ जो है बैंकिंग सेक्टर की अगर बात करें तो इसमें यह भी बताया जाएगा कि लोन किस प्रकार से लिया जा सकता है, क्या उसके लिए जो है क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, क्या कार्यवाही है, कितना अमाउंट है, ये तमाम चीज़ जानकारियाँ जो है आपको बैंकिंग से संबंधित भी इस पर दी जाएगी। तो ई किसान धन नाम से जो है ये शुरू किया गया है HDFC बैंक के द्वारा, ठीक है, HDFC बैंक के द्वारा शुरू किया गया है। और HDFC बैंक की स्थापना कब हुई थी? 1994।
और इसके लिए एक खास बात, अभी पीछे हम लोगों ने क्वेश्चन भी किया था कि एचडीएफसी बैंक जो है उसके जो सीईओ है वो अभी बदले हैं, वो कौन है? शशिधर जगदीशन जो है नए सीईओ बने हैं, उससे पहले आदित्य पुरी जो है इसके सीईओ थे, तो ये भी साथ में आपको ध्यान रखना है। शशिधर जगदीशन जो है वो इसके नए अध्यक्ष बने हैं, तो सीईओ बने हैं, तो ये आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना हुई थी। कृषि प्लस बैंकिंग दोनों की समाधान जो है इस पर दिया जाएगा, किसानों के लिए है, बहुत बेनिफिट देने वाली। तो ये है आपकी ई किसान धन, राइट। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने हाल ही में किसे अगले तीन साल के लिए सॉलिसिटर जनरल के रूप में नियुक्त किया है? तो किस व्यक्ति को जो है अगले तीन साल के लिए सॉलिसिटर जनरल के लिए नियुक्त किया है केंद्र सरकार ने? तो देखिएगा, इस चीज़ को मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ आपको, क्या है सॉलिसिटर जनरल, क्या चीज़ है। देखिए, एक होता है एजीआई यानी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, इसको हम लोग एजीआई आर्टिकल 76 के अंदर इसका जिक्र है, अनुच्छेद क्षेत्र के अंदर जो है आर्टिकल 76 जो है उसके अंदर इस, इसके बारे में बता रखा है। जो भारतीय संविधान का अनुच्छेद क्षेत्र है उसमें इसके बारे में बताया हुआ है, ठीक है, यह ध्यान रखना है। इसके अलावा इसको हिंदी में कहते हैं महान्यायवादी, महान्यायवादी। अब ये एजीआई को आप समझ जाएंगे तो फिर सॉलिसिटर जनरल इजी हो जाएगा। महान्यायवादी कौन होता है? महान्यायवादी भारत सरकार का पहला विधि अधिकारी, प्रथम विधि अधिकारी होता है। भारत सरकार को सभी कानूनी सब कानून से संबंधित जो जानकारियां हैं वो महान्यायवादी देता है, ये भी ध्यान रखना है। इसके अलावा महान्यायवादी की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, और नियुक्ति कौन करता है इसकी? राष्ट्रपति। देन राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही अपने पद पर रहते हैं, यानी जब तक राष्ट्रपति चाहता है अपनी उसकी इच्छा अनुसार। राष्ट्रपति की इच्छा का मतलब है कि राष्ट्रपति जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होती है, जो मंत्रिपरिषद होता है, उसकी सलाह से कार्य करता है, और उसका मुखिया जो होता है मंत्रिपरिषद का प्रधानमंत्री होता है। तो प्रधानमंत्री और जो मंत्रिपरिषद आपकी पूरी है उसी की सलाह से राष्ट्रपति उसको किसी भी वक्त हटा भी सकता है और नियुक्ति भी वो करता है। तो एजीआई के मामले में ये बात ध्यान रखनी। इसके अलावा एजीआई जो महान्यायवादी होते हैं इनको सैलरी नहीं मिलती है, इनकी सैलरी नहीं मिलती है, इनको सिर्फ और सिर्फ रिम्यूनरेशन मिलता है, जिसको पारिश्रमिक कहते हैं हम लोग। जो भी केस होगा, जो भी भारत सरकार से संबंधित कोई भी मामला है तो उसमें किसी भी कोर्ट में, तो भारत सरकार की तरफ से पैरवी करना महान्यायवादी का कार्य होता है, ठीक है ना। तो महान्यायवादी वो चीज़ देखेगा, इसलिए जो भी केस होगा उसके बाद जो है उसको पैसा मिलता है। इसकी योग्यता जो है वो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के बराबर होनी चाहिए। अब इसको इतना सारा काम वो भारत सरकार का नहीं संभाल सकता है, इसलिए इसके नीचे एक चाहिए, इसको सॉलिसिटर जनरल, सॉलिसिटर जनरल चाहिए। और फिर इसके नीचे होते हैं एडिशनल सॉलिसिटर, क्योंकि इस पर भी बहुत ज़्यादा बर्डन आ जाएगा पूरे भारत का अगर देखें तो हम लोग, तो इसके नीचे जो है additional solicitor general, additional solicitor general होते हैं।
ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। इनकी संख्या एक है और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल इनकी संख्या चार है और ये महान्यायवादी एक होता है। ठीक है, वर्तमान में महान्यायवादी की बात करें तो कौन है? के के वेणुगोपाल, के के वेणुगोपाल। हाल ही में इनका भी जो कार्यपाल कार्यकाल बढ़ाया गया है के के वेणुगोपाल जी का भी, इससे पहले मुकुल रोहतगी थे, तो इनका कार्यकाल के के वेणुगोपाल जी का और बढ़ाया गया अभी। इसके अलावा सॉलिसिटर जनरल जो है अभी वर्तमान में थे तुषार मेहता, ठीक है, तुषार मेहता, इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। तो यही क्वेश्चन पूछ रहा था कि किस सॉलिसिटर जनरल जो है किसका कार्यकाल जो है कितने तीन साल के लिए बढ़ाया गया है, वो कौन से व्यक्ति है, किस सॉलिसिटर जनरल का बढ़ाया गया है। तो तुषार मेहता जी जो है इनका कार्यकाल आपका तीन वर्ष के लिए और बढ़ा दिया गया है, ये ध्यान रखना है। ठीक है, नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा। लेकिन यहां से एक और अच्छा क्वेश्चन बनता है कि क्वेश्चन में आपको पूछेगा निम्नलिखित में से किसका उल्लेख भारतीय संविधान में नहीं है, और उसमें आपको ऑप्शन में दे देगा महान्यायवादी, महाधिवक्ता, सॉलिसिटर जनरल और राष्ट्रपति। अब आप बताइए कौन से का नहीं है? महान्यायवादी का तो है ना, अनुच्छेद छिहत्तर के अंदर है, राष्ट्रपति के बारे में भी है। इसके अलावा अगर बात करें हम लोग महा आपका जो महाधिवक्ता है जो कि राज्य में होता है, जो सेंट्रल लेवल पे महान्यायवादी, उसी प्रकार से जो है स्टेट लेवल पे महा महाधिवक्ता होता है। ठीक है, तो महाधिवक्ता जो है उसका जिक्र भी है अनुच्छेद 165 के अंदर। आर्टिकल 165 जो है भारतीय संविधान का, उसमें उल्लेख है महाधिवक्ता के बारे में, महाधिवक्ता, ठीक है, इनके बारे में उल्लेख है। जैसे हरियाणा में अभी महाधिवक्ता की बात करें तो आ, अभी वर्तमान में हरियाणा में महा महाधिवक्ता जो है वो है बलदेव राज महाजन जी, वो महाधिवक्ता हरियाणा के अंदर। लेकिन सोलिसिटर जनरल का हमारे संविधान के किसी भी आर्टिकल के अकॉर्डिंग नहीं है, ये बात ध्यान रखना है। ये आपका एजीआई को मदद करने के लिए एक तरह से एक व्यक्ति है, ठीक है ना। तो ये सोलिसिटर जनरल जो है इनका उल्लेख संविधान में नहीं है, ये चीज आपको समझनी है, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया तुषार मेहता। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य हाल ही में हर घर को गैस कनेक्शन देने वाला भारत का पहला राज्य बना है? इनमें से कौन सा ऐसा राज्य है जो हर घर को गैस कनेक्शन देने वाला पहला राज्य बन गया है? उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र और हरियाणा। तो ये बन गया है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में एक योजना चल रही थी, गृहिणी सुविधा योजना, ठीक है। इससे पहले अगर बात करें तो 2016 से एक योजना और चल रही थी, प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। उज्ज्वला योजना ये 2016 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू की गई थी, जिसमें 8 करोड़ फ्री एलपीजी कनेक्शन देने थे, ठीक है। इसमें क्या करना था, 8 करोड़ फ्री एलपीजी कनेक्शन देने थे प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत, जिस लक्ष्य को प्राप्त करने वाला पहला राज्य बन गया है हिमाचल प्रदेश, ठीक है। तो इसमें ये योजना के तहत भी और पीएमयूवाई जो है इसको हम लोग शॉर्टली क्या बोलते हैं, पीएमयूवाई, क्या हो गया, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। इसके तहत जो है हिमाचल प्रदेश जो है पहला राज्य बना है जो कि सभी को फ्री एलपीजी कनेक्शन देके जो है हर घर को एलपीजी कनेक्शन दे दिया है इसने, हर घर में गैस कनेक्शन है अभी वर्तमान में, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें हिमाचल प्रदेश के जो है अभी वर्तमान में गवर्नर कौन है, तो बंडारू दत्तात्रेय। बंडारू दत्तात्रेय जो है ये है राज्यपाल और चीफ मिनिस्टर है जयराम ठाकुर। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? जयराम ठाकुर। और बंडारू दत्तात्रेय जो है वो अभी हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल है, ठीक है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश की बात करें तो आपको पता है आनंदीबेन पटेल जो है वो वहाँ के राज्यपाल है और इसके अलावा योगी आदित्यनाथ जी वहाँ के मुख्यमंत्री हैं। महाराष्ट्र की बात करें तो भगत सिंह कोश्यारी जी वहाँ के राज्यपाल है। इसके अलावा उद्धव ठाकरे जी वहाँ पर मुख्यमंत्री है। हरियाणा की आपको पता है, हरियाणा के अंदर चीफ मिनिस्टर कौन है? मनोहर लाल खट्टर जी है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा इसका आंसर आपका हिमाचल प्रदेश हो जाएगा। उज्ज्वला योजना और दोनों चीज़ों का आपको साथ में ध्यान रखना है, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश की स्थापना कब हुई थी, ये आप लोग कमेंट में बताना है मुझे कि हिमाचल प्रदेश की स्थापना कब हुई थी, कौन सा राज्य बना था हिमाचल प्रदेश की स्थापना के बाद। इससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, हिमाचल प्रदेश जो है राज्य बनने से पहले केंद्र शासित प्रदेश था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किस शहर में भारत का पहला प्लाज्मा बैंक खुला है? कौन सा शहर है जिसमें भारत का फर्स्ट प्लाज्मा बैंक खुला है? देखिएगा प्लाज्मा जो है क्या चीज़ है, इसको समझना है पहले तो, फिर हम लोग समझते हैं प्लाज्मा बैंक के बारे में। देखिएगा प्लाज्मा जो होता है हमारे बॉडी के अंदर जो ब्लड है, ब्लड के अंदर एक होता है प्लाज्मा, देन प्लेटलेट्स। इसके अलावा अगर बात करें तो RBC, WBC, red blood cells और व्हाइट ब्लड सेल्स, जो 45% के आसपास पार्ट जो है वो होता है इनका। इसके अलावा प्लाज्मा जो है 55% जो है हमारे ब्लड के अंदर प्लाज्मा होता है और इसको अलग किया जा सकता है। तो अभी जो कोरोना चल रहा था तो कोरोना के अंदर प्लाज्मा, एक्चुअल में एक चीज़ और ध्यान रखना है, प्लाज्मा जो है वो एंटीबॉडी का निर्माण करता है, एंटीबॉडी का निर्माण करता है शरीर में, ठीक है। अब एंटीबॉडी जो है उसका क्या काम है, वो रोगों से लड़ती है, ठीक है। जो हमारे अंदर कोई भी वायरस या कुछ भी चीज़ आती है तो एंटीबॉडी जो है वो उसको रजिस्ट करती है, कोई भी बीमारी जाने की कोशिश करती है एंटीबॉडी उस पर कंट्रोल करती है, एंटीबॉडी उसको मार गिराती है। तो ये चीज़ ध्यान रखना है। अब क्या होता है कि जैसे ही कोरोना हुआ लोगों को तो एक एक प्लाज्मा थेरेपी का नाम सामने आया। प्लाज्मा थेरेपी में क्या है कि जिस व्यक्ति को कोरोना हो गया है, प्लाज्मा थेरेपी में क्या था कि जिस व्यक्ति को कोरोना हो चुका है, इसमें से ब्लड निकाला जाएगा और उस ब्लड में से जो प्लाज्मा है उसको सेपरेट करके एक अलग बीकर के अंदर डाल दिया और जो ब्लड बच गया इसके अंदर उसको वापस इसके अंदर जिस व्यक्ति के अंदर से निकाला है उसमें वापस, यानी जो भी कोरोना पेशेंट था वो ठीक हो गया है, तो इसका मतलब क्या है, उसके अंदर एंटीबॉडी बन चुके हैं उसको कोरोना वायरस से लड़ने के लिए। अब जो है उस व्यक्ति का ब्लड निकाला और उसमें से प्लाज्मा को अलग निकाला और ब्लड जो है वापस उसी व्यक्ति की बॉडी के अंदर डाल दिया। लेकिन उसके लिए कुछ एक शर्तें थी। क्या थी प्लाज्मा थेरेपी के अंदर, क्या थी, वो व्यक्ति जो है वो साठ वर्ष की आयु से कम होना चाहिए, यानी अठारह से साठ वर्ष की आयु का होना चाहिए। एक तो ये शर्त थी उसके अंदर, जिसको कोरोना हो चुका और होकर अब ठीक हो चुका है और चौदह दिन से ज़्यादा हो गए हो, फोर्टीन डेज प्लस हो गए हो कोरोना से जंग उसको जीते हुए, ये चीज़ भी है इसके अंदर। और उसका वेट जो है, वजन पचास किलोग्राम से ज़्यादा होना चाहिए। अगर ऐसा कोई व्यक्ति है तो उसमें से उसका ब्लड निकाला और उसमें से प्लाज्मा अलग किया, बाकी चीज़ें यूं की यूं, और वापस उसको ब्लड जो है उसको वापस डाल दिया, ठीक है। तो ये, ये जो चीज़ है ये प्लाज्मा थेरेपी के लिए जो है प्लाज्मा का यूज़ अब दूसरे व्यक्ति के अंदर यूज़ कर रहे हैं हम लोग जिसको कोरोना है, ताकि क्योंकि एंटीबॉडी तो उसके अंदर बने हुए थे, तो उस प्लाज्मा के अंदर एंटीबॉडी है, वो प्लाज्मा अब दूसरे व्यक्ति को हम लोग जिसको कोरोना संक्रमण है अभी उसमें डाल रहे हैं, तो उससे क्या होगा, उसके अंदर भी एंटीबॉडी चले गए हैं तो वो उस वो कोरोना वायरस से लड़ सकते हैं। तो ये प्लाज्मा थेरेपी थी, समझ पा रहे हैं। अब प्लाज्मा थेरेपी जो है इसको कहाँ शुरू किया गया, प्लाज्मा बैंक जो है उसके लिए देख लेते हैं हम लोग पहले, I L B S यानी पित्त एवं यकृत विज्ञान संस्थान, नई दिल्ली। यहां पर जो है भारत का पहला प्लाज्मा बैंक बनाया गया है, ठीक है। कौन सा? पित्त एवं यकृत विज्ञान संस्थान, न्यू दिल्ली, अंग्रेजी भाषा में institute of liver and bacillary science जो है उसके अंदर इसका प्लाज्मा बैंक की स्थापना की गई है दिल्ली के अंदर। तो ये क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट है। प्लाज्मा थेरेपी भी क्या है, प्लाज्मा क्या है और प्लाज्मा बैंक, ये तीनों चारों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है साथ ही साथ, ठीक है ना। तो इसी की चीज़ के साथ जो है इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा सही, कौन सा बैंक है, कौन सा, कौन सा शहर जो है जिसमें प्लाज्मा बैंक खुला है, तो वो हो गया दिल्ली आपका, दिल्ली इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा जो प्लाज्मा थेरेपी की बात कर रहे थे हम लोग, प्लाज्मा थेरेपी की जो है वो केरला और दिल्ली दोनों के अंदर ही शुरुआत हुई थी, कि पहले केरल में की गई थी, उसके बाद दिल्ली में जो है ये चीज़ की गई थी। तो प्लाज्मा बैंक के बारे में ध्यान रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपने आप में। नई दिल्ली के अंदर जो इसकी स्थापना या दिल्ली के अंदर ये खुला है, कहाँ खुला है? पित्त एवं यकृत विज्ञान जो संस्थान है उसके अंदर खोला गया है। क्लियर है? तो ये आप ध्यान रख लेंगे इस चीज़ को। इसके बाद हम लोग दिल्ली के बारे में हम लोगों ने एक और भी बात किया था, रोजगार बाजार। रोजगार बाजार जो है वो दिल्ली के अंदर शुरू किया गया था ताकि जो कोरोना के चलते जो लोग अपनी, अ, नौकरी खो चुके थे, वो अपनी नौकरी वापस पा सके, उसके लिए रोजगार बाजार नाम से पोर्टल शुरू किया गया था दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। दिल्ली के प्रेजेंट टाइम पर चीफ मिनिस्टर कौन है? तो अरविंद केजरीवाल जी है। दिल्ली के राज्य उपराज्यपाल कौन है अभी? तो वो अनिल बैजल जी है। ये चीज़ भी आपको साथ में ध्यान रखनी है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह यानी इंटरनेशनल एस्ट्रॉयड डे प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इंटरनेशनल एस्ट्रॉयड डे जो है वो प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है ये पूछा गया है। तो एस्ट्रॉयड क्या होते हैं सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए। एस्ट्रॉयड जो है ये आपका सन है, सूर्य है, और सूर्य के चारों तरफ जो आपको पता है कौन चक्कर लगा रहा है, प्लेनेट्स, ग्रह जो है वो सूर्य के चारों तरफ इस प्रकार से चक्कर लगा रहे हैं, ठीक है। इसके बाद टोटल आठ प्लेनेट्स, आठ ग्रह अभी वर्तमान में, प्लूटो को निकाल दिया गया है, प्लूटो अभी नो मोर ए प्लेनेट। और इसके बीच में जो है यहां पर चार चार का गैप देके यहां बीच में जो ये वाला है मार्स यानी मंगल, और ये वाला आपका जुपिटर यानी बृहस्पति। तो मंगल और बृहस्पति के बीच की जो कक्षा है, यहाँ पर मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच में यहाँ पर एक बेल्ट है जिसमें कि छोटे-छोटे टुकड़े हैं जो प्लेनेट का रूप नहीं ले पाए, वो ग्रह का रूप नहीं ले पाए, अब वो छोटे-छोटे टुकड़े बचे हुए हैं सोलर सिस्टम के अंदर, तो वो जो है कहलाते हैं एस्ट्रॉयड, जो कि कहाँ पर चक्कर लगा रहे हैं, वो लगा रहे हैं मंगल और बृहस्पति की कक्षा के बीच में, और ये सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं, ठीक है। अब इनसे क्या है, कई बार ये नीचे की तरफ आ जाते हैं पृथ्वी की कक्षा में और पृथ्वी से टकरा जाते हैं। तो इस खतरे को, इस खतरे से अवगत कराने के लिए, लोगों को जागरूक करने के लिए, एस्ट्रॉयड के खतरे के बारे में जागरूक करने के लिए 30 जून को जो है ये कार्यक्रम शुरू किया गया इंटरनेशनल एस्ट्रॉयड डे बनाने का। क्या है कि 1908 के अंदर 30 जून 1908 को रशिया के अंदर तंगुस्का नदी के पास जो है एक एस्ट्रॉयड के टकराने से बहुत बड़ा मतलब विस्फोट हो गया था एकदम से, तो उसके अंदर काफ़ी जंगल का एरिया जो है, काफ़ी पेड़ वहाँ पर ख़त्म हो गए थे। तो उसके बाद जो है उसी की वर्षगांठ मनाते हुए जो है 2016 के अंदर इसको 30 जून 2016 से इंटरनेशनल एस्ट्रॉयड डे मनाना शुरू कर दिया। समझ पा रहे हैं? तो इंटरनेशनल एस्ट्रॉयड डे या क्षुद्र ग्रह दिवस जो है वो कब से, 30 जून 2016 से मनाना शुरू किया था ये, और 30 जून को हर वर्ष मनाया जाता है। क्या है इसका प्रोग्राम का मेन उद्देश्य क्या है? लोगों को एस्ट्रॉयड से होने वाले खतरे के बारे में जागरूक करने के लिए ये बनाया जाता है और ये मनाया जाता है। इसके अलावा कब इसकी शुरुआत है तो क्यों है, 1908 जो है उसमें तंगुस्का नदी जो है रूस के अंदर, वहाँ पर एस्ट्रॉयड के टकराने के कारण काफ़ी नुकसान हुआ, तो उसके बाद जो उसकी वर्षगांठ के रूप में 30 जून 2016 से ये कार्यक्रम शुरू किया गया है एक तरह से मनाना, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, क्लियर है। तो इसका आंसर हो गया डी, 30 जून। और इसी के साथ में आज का ये करंट अफेयर प्रोग्राम हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। बाकी की अगली क्लासेस के अंदर और अच्छे क्वेश्चंस के साथ हम लोग मिलेंगे, तब तक देखते रहिएगा, पिछली क्लासेस को देखते रहिएगा जो बच्चा छूट गया है, क्योंकि पहली क्लास अभी तक दूर नहीं निकले आप, लेकिन बहुत ज़्यादा क्लासेस हो जाएगी तब पहली से देख पाना आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत वाला लगेगा, इसलिए साथ ही साथ अभी की अभी एक हर क्लास को देखते रहना है, मिस नहीं करना है, और पीछे वाली क्लासेस को पूरा कर लेना है कंप्लीट, जो बच्चा अभी जुड़ रहा है, ठीक है। इसी के साथ thank you so much, bye bye.